रामनगर में डेंगू मरीजों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी होने से इस बीमारी को लेकर आम लोगों में दहशत का माहौल बनने लगा है। डेंगू मरीजों की संख्या जहां एक ओर लगातार राजकीय संयुक्त चिकित्सालय में बढ़ रही है, तो वहीं नगर के प्राइवेट अस्पताल में भी हर रोज काफी मरीज इलाज किया आ रहे हैं। तो नगर सरकारी अस्पताल के प्रबंधक डॉक्टर प्रतीक ने बताया कि अस्पताल में भी डेंगू मरीज रोजाना इलाज के लिए पहुंच रहे हैं। जो गंभीर मरीज हैं उनको भर्ती किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि अस्पताल में डेंगू मरीजों को भर्ती के लिए वार्ड बनाया गया है और दवाइयां भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। वहीं चिकित्सकों का कहना है कि डेंगू को लेकर लोग घबराए हुए नहीं हैं। अगर शरीर में दर्द है, बुखार की शिकायत है तो लापरवाही न बरतें, तुरंत ऐसे मरीज चिकित्सकों की सलाह लें। अपने घरों और आसपास में गंदगी ना होने दें, उनकी सफाई करें, कीटनाशक दवा का छिड़काव करें। छिड़काव मामले में नगरपालिका के अधिकारियों से संपर्क किया, लेकिन अधिकारियों से संपर्क नहीं हो पाया।
देखिए, डेंगू की शुरुआत लास्ट वीक में तो हमारे पास तीन ये थ्री या फोर पेशेंट आए हुए थे डेंगू के, और अभी शायद एक पेशेंट एडमिट भी है। डेंगू की शुरुआत तो शायद रामनगर में हो चुकी है, लेकिन इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग भी पूरी तरह से तैयार हैं। हमारी जनरल मेडिसिन की हैं जो फिजिशियन डॉक्टर हैं, डॉक्टर मोनिका, वो लगातार पेशेंट्स को देख रही हैं और कोई भी अगर ऐसी चीज़ें लग रही हैं, अगर किसी के इंसान के शरीर में कोई दर्द है, फीवर लगातार आ रहा है, तो वो तुरंत इस समय डॉक्टर के पास आए और डॉक्टर को दिखाए। सबसे बड़ी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा, डेंगू से बचने के लिए हमें सबसे ज़रूरी चीज़ है कि अभी कुछ समय पहले ही बारिश हुई है, बारिश अभी ख़त्म हुई है, तो हमारे को पानी कहीं भी रुकने नहीं देना।